तो मैं आपको दिखाती हूँ लड्डू कितने ही अच्छे बनके तैयार हुए हैं और आप लोग भी देख सकते हो बिल्कुल मार्केट वाला आ रहा, हलवाई वाले स्टाइल में बने और बिल्कुल लाजवाब लड्डू बनके तैयार हुए हैं। और मैं आपको अंदर से भी तोड़ के दिखलाती हूँ और देखिए बिल्कुल एकदम दानेदार हमारे लड्डू बनके तैयार हुए हैं और आप देख सकते हो बिल्कुल दानेदार, मुंह में घुल जाने वाले, बिल्कुल मार्केट वाला ही टेस्ट आएगा। ऐसे लड्डू आप आसानी से बना सकते हो।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरे चैनल Anjana Kitchen Queen में आपका स्वागत है। आप सबको पता है फेस्टिवल का टाइम चल रहा और फेस्टिवल के टाइम में बहुत ही ज़्यादा मिलावट की मिठाइयाँ मार्केट में आती है जिसे हमारा खाने का मन नहीं करता है, हम अवॉइड करते हैं। तो आज मैं लेके आई हूँ बेसन के लड्डू की रेसिपी, बिल्कुल हलवाई वाले स्टाइल में घर में आप आसानी से बना सकते हो बिना मिलावट के। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने नहीं किया, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए जिससे कि मेरे वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे आसानी से। तो देर नहीं करते, बनाना स्टार्ट करते हैं अपने एकदम बिल्कुल हलवाई वाले स्टाइल में बेसन के लड्डू की रेसिपी।
तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है, इसमें एक कटोरी घी डाल के मैंने थोड़ा सा गर्म कर लिया है, ज़्यादा हमने गर्म नहीं किया, हल्का सा गर्म किया। और यहाँ पर हम मोटा वाला बेसन लेंगे, ये सिंपल वाला बेसन नहीं है, बारीक वाला, ये मोटा वाला बेसन है जो सिर्फ लड्डू के लिए यूज होता है। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम बेसन लिया और इसे घी में हम छोड़ देते हैं और इसे हल्के हल्के हाथों से हम मिक्स कर देते हैं और इसे हमें अच्छे से भूनना है। और लड्डू आपके इतने अच्छे बन के तैयार होंगे, बिल्कुल लगेगा कि आप हलवाई कैसे लेके आ रहे हो, क्योंकि दीपावली पे बहुत ही मिलावट की मिठाइयाँ मिलती है और खाने का मन भी नहीं करता। और लड्डू वगैरह ऐसा हो सकता है कि कोई भी शुभ काम हो लड्डू ना हो, लड्डू का नाम सबसे पहले आता है। तो इसलिए आज मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बेसन के लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ और टेस्टी बहुत लगेगी, बिल्कुल मार्केट जैसे। तो इससे हम बेसन को अच्छे से भून लेते हैं। और देखिए यहाँ पर हमारा बेसन घी छोड़ने लगा है, तो इसका मतलब हमारा बेसन अच्छे से भुनने लगा है। जब आपका बेसन घी छोड़ने लगे तो इसका मतलब हमारा बेसन भुनना स्टार्ट हो चुका है अच्छे से। तो इसे अच्छे से हमें और भूनना है, 10 से 20 मिनट लगेंगे बेसन भूनने में। और यहाँ पर हमारे बेसन ने हल्का हल्का कलर छोड़ने लगा है और आप देख सकते हो हल्का हल्का कलर आने लगा है, लेकिन इसे हमें बिल्कुल लड्डू के ही जैसे कलर होता है, डार्क येलो कलर का ही हमें भूनना है। और यहाँ पर हम हरी इलायची डालेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ हरी इलायची कूटी है और कुटी हुई इलायची से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लड्डू में। और जैसे कि आप कहते हो कि हमारे लड्डू अच्छे नहीं बनते घर में, बिल्कुल हलवाई जैसे नहीं बनते, चिपकते हैं मुंह में, और जैसा मार्केट से लेके आते हैं वो दानेदार होते हैं। मैं आपको ट्रिक बताती हूँ जिससे आपके लड्डू बिल्कुल दानेदार बनेंगे। यहाँ पर हमारा बेसन हल्का सा कलर छोड़ चुका है और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल हलवाई वाली ट्रिक बताने जा रही हूँ। यहाँ पर हम थोड़ा पानी के छींटे मारेंगे, तो हल्के हल्के, हम ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है, बिल्कुल हल्के हल्के छींटे मारने जिससे कि हमारे लड्डू बिल्कुल हलवाई जैसे बने। ये ट्रिक आप अपनाओगे तो आपके लड्डू बिल्कुल दानेदार बनेंगे, मुंह में एकदम घुल जाने वाले, बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पर हम 2-4 बूंद छींटे मार देते हैं पानी के।
और इसे अच्छे से हम मिक्स करते हुए अब इसे हमें और भूनना है। तो आप देख सकते हो बेसन हल्का हल्का हमारा दानेदार हो चुका है। और अगर इस ट्रिक के साथ आप लड्डू बनाओगे बिल्कुल आपके मार्केट जैसे बन के तैयार होंगे। और दीपावली पे आप बना के जैसे आपके गेस्ट वगैरह आते हैं उनके सामने रखोगे, कोई बोल नहीं सकता है कि आपने घर में बना के तैयार किए हैं। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा हमारा बेसन भून चुका है। थोड़ा सा हमें इसे और भूनना है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। और देखिए फ्रेंड्स कितना ही अच्छा कलर आ चुका है बेसन में, और आप देख सकते हो एकदम दानेदार, जैसे कि हम मार्केट से लड्डू वगैरह ले के आते हैं बिल्कुल वही कलर आ चुका है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। और इसे अच्छे से हम और भुनने देते हैं हल्का सा। और मुझे अभी थोड़ा सा लग रहा है कि कलर और होना चाहिए, क्योंकि बेसन हमारा बिल्कुल भी अंदर से कच्चा नहीं होना चाहिए। तो हम 5 मिनट इसे अच्छे से और भून लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा बेसन भून के बिल्कुल तैयार है और कितना ही प्यारा कलर आया, बिल्कुल यही हलवाई वाला कलर है। तो हमने गैस बंद कर दिया है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। यहाँ पर मैं कुछ काजू डालूंगी। यहाँ पर मैंने काजू बारीक बारीक काट लिया, आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो, लेकिन besan ke laddu में हमेशा काजू डलते हैं। तो इन्हें भी हम मिक्स कर देते हैं और इसे मैं ठंडा होने के लिए अच्छे से छोड़ देती हूँ। तो यहाँ पर हमारा बेसन बिल्कुल ठंडा हो चुका है और यहाँ पर हम बूरा ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम बूरा लिया है और बूरा आसानी से मार्केट पर कहीं भी मिल जाती है। वैसे आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हो, ज़्यादा कम, अगर आप ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा मीठा खाते हो, कम खाते हो तो कम डाल सकते हो। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और हमेशा बूरा ठंडे में मिलाना, बिल्कुल भी गर्म नहीं होनी चाहिए। अगर आपका बेसन गर्म होगा तो बूरा पिघल जाएगी, तो इसलिए बिल्कुल ठंडे में मिक्स करना है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और बिल्कुल हलवा ही वाले लड्डू बन के तैयार होंगे। जैसे कि दीपावली पे मिलावट की मिठाइयाँ मिलती हैं, हम खाना पसंद नहीं करते, अवॉइड करते हैं, तो आप आसानी से इन्हें घर में बना सकते हो और बिल्कुल ही आसान है लड्डू बनाना। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं बिल्कुल। तो देखिए फ्रेंड्स अच्छे से हमारे बूरा भी मिक्स हो चुके हैं और बिल्कुल हमें ऐसे बनाना जैसे कि बूरा नज़र नहीं आए बिल्कुल भी। तो इसे बिल्कुल अच्छे से अभी मुझे नज़र आ रही है, तो मैं इसे अच्छे से और मिक्स करती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी बिल्कुल बूरा मिक्स हो चुकी है बेसन में, तो आप देख सकते हो। और इसके हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा बेसन का मिक्सर लेंगे और अच्छे से लड्डू बनाना शुरू करते हैं। और छोटा बड़ा साइज आप मनचाहा बना सकते हो, लेकिन मैं तो बिल्कुल ऐसे बनाऊंगी जैसे कि हम हलवाई कैसे लेके आते हैं, बिल्कुल वही शेप देंगे हम गोलाई में। और अच्छे से हमें गोलाई में लड्डू बना के तैयार करने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ऐसे besan ke laddu आप बना के तैयार कर सकते हो और कितने ही अच्छे बन के तैयार होंगे आपके। तो ऐसे ही हम सारे लड्डू बना लेते हैं।
और जब भी लड्डू बनके तैयार होंगे तो आप भी कहोगे कि घर में इतनी आसानी से हलवाई जैसे लड्डू। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल हलवाई जैसे ही लड्डू आप आसानी से बना सकते हो और कोई यकीन भी नहीं करेगा कि आपने घर में बना के तैयार किए हैं। तो हम ऐसे सारे लड्डू अपने फटाफट बना देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे सारे लड्डू बनके तैयार ही हैं, बस मेरा 2 लड्डू बनने रह रहे हैं और वैसे हमारे ऑलमोस्ट सारे लड्डू बनके तैयार ही हैं। तो इन्हें भी हम बना लेते हैं। और देखिए यहाँ पर हमारे सारे लड्डू बनके बिल्कुल तैयार हैं और आप देख सकते हो बिल्कुल हलवाई वाले स्टाइल में हमारे लड्डू बनके तैयार हुए। तो हलवाई वाले स्टाइल में हमने लड्डू बनाए तो प्लेटिंग भी हम हलवाई वाले स्टाइल में करेंगे। तो यहाँ पर हम एक ट्रे लेंगे और ट्रे में अपने सारे लड्डू हम लगा देते हैं। और आप देख सकते हैं लड्डू हमारे कितने अच्छे बनके तैयार हुए हैं, बिल्कुल हलवाई जैसे, और टेस्ट भी आपको वही आएगा। तो सारे लड्डू हम इस ट्रे में लगाएंगे और कलर देखे बिल्कुल लग रहा है ना जैसे कि हम हलवाई कैसे लेके आए हैं। और कितना ही आसान है बेसन के लड्डू बनाना, बहुत ही आसान है और टेस्ट इनका बिल्कुल दुगना आने वाला है। तो हम इसमें लगा देते हैं अपने सारे लड्डू को और हल्का हल्का इन्हें हम गार्निश करेंगे काजू से। तो हल्का हल्का हम इन पर काजू लगा देते हैं। और आप देख सकते हो लड्डू कितने अच्छे बन के तैयार हुए, बिल्कुल लग रहे हैं ना जैसे कि मार्केट के हो, जैसे कि हाँ हलवाई कैसे लेके आए हो। और बहुत ही आसानी से बन के लड्डू तैयार हुए। तो सारे पे हम अपने काजू लगा देते हैं, जिससे कि लुक भी अच्छा होगा, खाने में भी अच्छे लगेंगे और बिल्कुल मार्केट वाला लुक आएगा। तो हम सारे पर लगा देते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, हमने काजू से गार्निश कर दिए और लुक भी आप देख सकते हो कितना ही प्यारा रहा, बिल्कुल हलवाई वाले स्टाइल में लड्डू बनके तैयार हुए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने नहीं किया। और वीडियो मेरे देखने के लिए thank you. और अपनी फैमिली के साथ ऐसे लड्डू आप बना के एंजॉय कीजिए।